ये मामला जो है बहुत ही गंभीर है। नीतीश कुमार जी की अंतरात्मा हम पहले ही कह चुके हैं कि बंगाल के खाड़ी में डूब पड़ी है और उनकी कोई हैसियत नहीं रह गई कि बीजेपी के मंत्री पर कार्रवाई कर सके।
मैं हिमांशी कुमार और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दो दिन पहले का वक्त याद करिए, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव एनडीए के नेताओं के निशाने पर थे। तेजस्वी यादव पर यह आरोप लग रहा था कि उन्होंने टिकट के बदले पांच करोड़ रुपए लिए, जिसके बाद एनडीए के नेता ये बार बार कह रहे थे कि तेजस्वी यादव ने जो किया है उसमें आश्चर्य की बात नहीं है, वो लालू यादव की संस्कृति को आगे बढ़ा रहे हैं जहां वो मंत्री बनाने के नाम पर करोड़ों की उगाही करते थे। लेकिन देखते ही देखते पूरा पासा पलट चुका है, क्योंकि एक बड़ी खबर आई कि बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने 2019 से 20 में विधायक रहते हुए अपने रिश्तेदारों को नल जल योजना के अंतर्गत ठेका दिलवाया और वो ठेका था तिरपन करोड़ का। और ये आरोप है कि जो काम किया गया है ठेकेदारी में नल जल योजना, उसमें बड़े स्तर पे जो है भ्रष्टाचार हुआ है। और अब इसको लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव सीधे तौर पर नीतीश कुमार पर आक्रामक हो गए हैं और साफ तौर पे कहा है नीतीश कुमार में अब इतनी हैसियत ही नहीं बची है कि वो बीजेपी के नेताओं पर जो है कार्रवाई कर सके। साफ तौर पे कहा कि 2019 से 20 में जो तिरपन करोड़ का ठेका दिया गया, ये सीधे तौर पे बड़े स्तर पे ये हर जगह किया गया है और ये साफ तौर पे 2020 के विधानसभा चुनाव की तैयारी थी और इसे जो पैसा मिला है उसके बदले एनडीए के नेताओं ने वोट खरीदा है और चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश की है। क्या कुछ करें तेजस्वी यादव, आप खुद सुन लीजिए।
और हम तो पहले ही कह रहे हैं कि नीतीश कुमार जी, आपको तो हम चैलेंज देते हैं, ये कोनो तारकिशोर जी की बात नहीं है, इसमें तो पूरा बीजेपी के लोग और जनता दल यूनाइटेड के लोगों को चुन चुन करके जो है ठेका दिया गया है। ये चुनाव लड़ने की तैयारी की जा रही थी। चुनाव में पैसा जो कहां से लाए, खर्च कैसे करें, वोट को कैसे खरीदे, मैनेजमेंट कैसे करें, ये सारी तैयारी जो है 2020 के चुनाव को लेकर के किया जा रहा था। इसलिए ये मामला जो है बहुत ही गंभीर है। नीतीश कुमार जी की अंतरात्मा हम पहले ही कह चुके हैं कि बंगाल के खाड़ी में डूब पड़ी है और उनकी कोई हैसियत नहीं रह गई कि बीजेपी के मंत्री पर कार्रवाई कर सके। हालांकि सुचिता की बात करते तो 70 घोटाले हो गए, ये घोटाला हो गया, आपको तो स्वयं इस्तीफा दे देना चाहिए था अंतरात्मा और नैतिकता के सवाल पे कि आपके रहते हुए कैसे हो गया। आपने तब भी कुछ नहीं कहा था जब बीजेपी के एमएलए ने यह कहा था कि बीजेपी के मंत्री जो है बिना पैसे लिए हुए ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं करते, तब भी आपने कुछ नहीं कहा, तब भी आपने जो है कोई कार्रवाई नहीं की।
आपके जेडीयू के मंत्री ने यह भी कहा था कि मुख्यमंत्री के आसपास रहने वाले जितने अधिकारी हैं, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव हैं, उनका संपत्ति की जांच कराई जाए, फिर भी मुख्यमंत्री जो है खामोश रहे।
साफ तौर पे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव नीतीश कुमार को निशाने पे ले रहे हैं और ये कह रहे हैं कि उनके ही जो गाइडेंस में, उनके अंदर ही ये सब कुछ हो रहा है, क्योंकि बीजेपी विधायक ने ये कहा था कि जितने भी भाजपा मंत्री हैं बिना पैसा लिए हुए ट्रांसफर या पोस्टिंग नहीं करते हैं। उसके बाद नीतीश कुमार ने कोई कार्रवाई नहीं की थी। जेडीयू के मंत्री खुद कहते हैं कि नीतीश कुमार के जितने भी सचिव हैं, प्रधान सचिव, मुख्य सचिव, उन तमाम लोगों के संपत्तियों की जांच होनी चाहिए। और आपको पता होगा नीतीश कुमार लगातार जो कुछ ऐसे एसपी हैं उन पर कार्रवाई कर रहे हैं, उनके यहाँ छापेमारी हो रही है। साथ ही साथ कुछ एक बिहार पुलिस पे भी इधर हाल में छापेमारी हुई है। इसको लेकर तेजस्वी यादव ने निशान निशान में कहा कि छोटे मछली को फंसाया जा रहा है, जबकि बड़ा मछली, यानी उनके शब्दों में कहें तो उनके जो प्रधान सचिव हैं, मुख्य सचिव हैं, उनके जो नौ रत्न हैं, उन लोगों के खिलाफ संपत्ति की जांच होनी चाहिए। और साफ तौर पे कहा है कि नीतीश कुमार के जो गाइडेंस में ये सब कुछ हो रहा है और उनके अंदर अभी इतनी ताकत ही नहीं है बीजेपी के नेताओं पर कोई कार्रवाई कर सके। तो जब से तारकिशोर प्रसाद को लेकर यह मसला आया है, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लगातार आक्रामक हैं और अब देखना दिलचस्प होगा कि ये मसला किस हद तक आगे जाता है। जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा हम आपको इत्तला करेंगे। आप देखते रहें जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।